Ek Samay Ki Baat Hai, जंगल में एक Gilhari और एक bandar रहते थे जो बहुत अच्छे दोस्त थे। उन्हें अन्य जानवरों को परेशान करना बहुत पसंद था। एक बार जब भालू सो रहा था तो उन्हें भालू की नाक पर शहद लगा दिया। जैसे ही भालू ने अपनी आंखें खोली तो उसने अपनी नाक पर कुछ चिपचिपा महसूस किया। उसने इसे चाटने की कोशिश की, लेकिन इससे वो और फैल गया। वो जल्दी से उठकर नदी की ओर दौड़ा, उम्मीद करते हुए कि वह इसे धोकर हटा देगा। लेकिन जैसे ही वह दौड़ता हुआ नदी के पास पहुंचा, उसने मधुमक्खियों का झुंड आकर्षित कर लिया, जो भी उस शहद का स्वाद चखना चाहती थी। भालू को मधुमक्खियों से भागते देख bandar aur gilhari बहुत जोर से हंसे। दूसरी बार उन्होंने जेब्रा के काले रंग की धारियों के ऊपर ऑरेंज रंग को पेंट कर दिया था। उसे वह बाघ की तरह दिखने लगा। दूर से जानवर जब जेब्रा को बाघ मानकर जान बचाने के लिए भागते तो दोनों बहुत प्रसन्न हुए। जंगल का राजा शेर, bandar aur gilhari की शरारतों से बहुत नाराज हुआ। उन्होंने उन्हें सबक सिखाने का फैसला किया। शेर ने दोनों को अपनी गुफा में भोजन पर आमंत्रित किया। Gilhari और bandar संदेह में थे, लेकिन बहुत भूखे और प्यासे भी थीं, इसलिए उन्होंने आमंत्रण स्वीकार कर लिया। शेर ने उन्हें कुछ असली और स्वादिष्ट फल और मूंगफली दिए और फिर उन्हें अकेला छोड़ दिया। कुछ स्वादिष्ट फल और मूंगफली खाने के बाद Gilhari और bandar को नींद आने लगी और गुफा में ही सोने का निर्णय लिया। उन्हें नहीं पता था कि शेर उनसे बदला लेने की फिराक में है। शेर ने चींटियों से मदद मांगी और इन सोते हुए बदमाश को झील तक ले जाने को कहा, जहां सभी जंगल के जानवर उनका इंतजार कर रहे थे। चींटियों ने सावधानी से सोते हुए Gilhari और bandar को उठाया और उन्हें अपने ऊपर रखकर झील तक ले जाकर उन्हें पानी के बीच में एक छोटे से लकड़ी के लट्ठे पर रख दिया और वे किनारे पर वापस आ गए। किनारे पर सभी जानवर झील के बीच सोते हुए bandar aur gilhari को निहार रहे थे। तभी शेर ने नजदीक खड़े हाथी को इशारा किया। हाथी ने एकदम से जमीन पर पैर मारा और जोर से चिल्लाया, जिससे बहुत तेज आवाज हुई। इसे सुनकर Gilhari और bandar चौंक कर उठ गए और आसपास देखकर हैरान हो गए कि वे पानी पर तैर रहे हैं। किनारे खड़े जानवर उन दो बदमाशखोर को हैरान परेशान देख खुशी से तालियां बजाने लगे और उन पर पानी फेंकते हुए कहते हैं कि उन्हें यही परिणाम मिलना चाहिए। Gilhari और bandar शर्मिंदा और खेद अनुभव करते हैं। उनको समझ आया कि उन्होंने अन्य जानवरों के प्रति क्रूर और बुरा व्यवहार किया था, जो कि अनुचित था। वे किनारे की ओर तैर कर गए और सभी से माफी मांगी, खासकर भालू और जेब्रा से। उन्होंने कभी भी किसी को परेशान नहीं करने का वादा किया और अन्य जानवरों के प्रति दयालुपन और दोस्ताना बर्ताव रखने का संकल्प लिया। शेर ने उनकी माफी को स्वीकार किया। वे सब मिलकर गले लगे और फिर से दोस्त बन गए। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा सभी साथियों को एक समान मानकर उचित व्यवहार करना चाहिए और कभी किसी को बिन मतलब के परेशान नहीं करना चाहिए। जरूरी नहीं है कि जिस चीज को करने से आपको प्रसन्नता मिलती हो, उससे दूसरों को भी आनंद का अनुभव होगा। इसलिए हर काम करने से पहले दूसरों का सोचो और अच्छे मन से काम करो। अगर आपको bandar aur gilhari की ये कहानी अच्छी लगी तो हमारे चैनल Ek Samay Ki Baat Hai को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे अनोखे और अच्छे वीडियो कभी मिस ना करें।